स्टूडेंट आज बात करने वाले हैं one year online MBA versus executive MBA. अब आप कहेंगे सर ये क्या है? एमबीए तो हमने सुना है, चलिए दो साल का एक मास्टर डिग्री कोर्स होता है जिसे मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन कहते हैं, बट इसमें इतनी सारी वैरायटी कब से आ गई? बहुत सारे स्टूडेंट आज भी ये सब नहीं जानते। जी हाँ स्टूडेंट, आप चाहो तो 12 मंथ यानी कि वन ईयर का एमबीए भी कर सकते हो, आप executive mba भी कर सकते हो जो वर्किंग प्रोफेशनल्स के लिए होता है, जो चाहता है कि अपने, अब आप कंफर्टेबल नहीं हो अपनी जॉब में, इनहेंस करना चाहते हो तो वो आपके लिए। आज तीन पार्ट में ये वीडियो होगी। सबसे पहले आपको इंट्रो दूंगा कि क्या होता है वन ईयर एमबीए, कौन कर सकता है, executive mba क्या होता है, उसके बाद उसमें क्या क्या फीचर्स, किसमें क्या बेनिफिट, क्या क्या लॉसेस और कहाँ पर क्या माइनस पॉइंट्स है और किस तरह से आपको करना चाहिए। तो वीडियो में आपको स्वागत है एक बार फिर से। मेरा नाम है गौरव भारद्वाज। अगर आप भी चाहते हो अपने करियर को इनहेंस करना तो सब्सक्राइब कर लो accountingguruji को, क्योंकि यहाँ पे आपके लिए सपोर्टिव हेल्प मिलती है कैसे अपने करियर में आगे बढ़ सकते हैं। आपको स्कॉलरशिप, कोर्स अपडेट्स और गवर्नमेंट जॉब्स एंड बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ का पता लगता है अगर आप accountingguruji से जुड़े हैं। सबसे पहले एमबीए की बात करते हैं। ऐसा नहीं है कि एमबीए सिर्फ कॉमर्स वाले बच्चे ही कर सकते हैं। जो भी चाहता है कि एमएनसी कंपनी में जॉब करे या कल को अपना कोई स्टार्टअप करना चाहते हैं, बिजनेस मैनेजमेंट उस चीज़ को सीखना चाहते हैं, तो उसके लिए एमबीए कोर्स होता है। एमबीए में पिछले कुछ सालों पहले की बात मैं अगर कहूँ, तब से अब तक executive mba लॉन्च हुआ था, जिसमें अलग-अलग university ने, इंडिया की university, इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ ने 12 मंथ, 13 मंथ, 15 मंथ, 18 मंथ यानी कि 15 से 16, 17, 18, 20 महीने इस तरह के एमबीए के कोर्स निकाले, जिसका नाम रखा था executive MBA. Executive MBA basically deep MBA होता है। किसी पर्टिकुलर आपको अगर अपने मान लीजिए स्पेशलाइजेशन को लेना है, एक होता है कि आपने फिनेंस से, मार्केटिंग से एमबीए कर लिया दो साल का, एक होता है फिनेंस में भी आपने डायरेक्ट फिनेंस लिया या डिजिटल फिनेंस लिया, तो जितना डीप आप स्पेशलाइजेशन करना चाहते हो उसके लिए होता है। लेकिन ये कौन कर सकता है? जिनके पास दो साल की मास्टर डिग्री हो, यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन हो, तीन साल की ग्रेजुएशन, दो साल की master degree, post graduation, then उसके बाद आप executive mba कर सकते हो। तो ये बेसिकली उनको रिकमेंड किया जाता है जो वर्किंग प्रोफेशनल्स होते हैं। आप किसी जॉब में हो, कंफर्टेबल नहीं हो, वहाँ पे कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हो अपनी जॉब को, कॉम्प्रोमाइज़ मत करो, करियर में आगे बढ़ो और उसके लिए आप कर सकते हो executive mba, जिसे आप online ऑफलाइन जैसे चाहे कर सकते हो। अब उसमें मैंने बताया कि बीच में क्या हुआ था, यूजीसी ने, university grant commission ने एक नोटिस दिया था भैया इन सभी यूनिवर्सिटीज़ को और आईआईएम वगैरह को कि जिन्होंने executive mba 15, 16, 18 मंथ में कराने लग गए थे कि भाई दो साल से कम का एमबीए कैसे हो सकता है, आप हमारे नॉर्म्स को फॉलो नहीं कर रहे हो। जिसको लेकर फिर आईआईएम ने बताया कि भाई हम, हमें अधिकार है, हम चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से रिलेवेंट कोर्सेज को, बट हाँ एमबीए का वर्ड यूज़ नहीं कर सकते। तो उन्होंने इसको नाम हटाया था और अलग-अलग नाम इसको मतलब दिया कि एक रिलेवेंट डिग्री है एमबीए की, बट ये एग्जीक्यूटिव है। समझ रहे हो मेरी बात? अब आते हैं वन ईयर एमबीए के लिए। उनके लिए जो कम टाइम में, अगर मैं यहाँ पे कहूँ तो एक चीज़ यहाँ पर लिखनी रह गई है, उसको मैं अलग से लिख देता हूँ, that is वन ईयर, जी हाँ, one year online MBA. अभी जो one year online MBA है उन सब के लिए सबसे पहली बात तो ये एक अफोर्डेबल कोर्स है जो बहुत ही कम प्राइस पे आप कर सकते हो, यहाँ तक कि EMI पे भी, नो कॉस्ट EMI पे आप ये कर सकते हो। इस कोर्स को करने के लिए आपको पोस्ट ग्रेजुएशन की ज़रूरत नहीं है। कोई भी ग्रेजुएट बैचलर डिग्री 50 से 55% के बाद कोई भी MBA का entrance exam, CAT, MAT, G MAT, C MAT, कोई भी एग्जाम आप दे रहे हो तो उस बेसिस पर आपको यहाँ पर एडमिशन मिल जाता है। डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ हैं all over the India, all over the world जो प्रोवाइड कराती हैं 12 मंथ, 11 मंथ, 14 मंथ के MBA प्रोग्राम। इसमें आपको डिफरेंट स्पेशलाइजेशन जैसे कि फिनेंस हो गया, डिजिटल फिनेंस हो गया, मार्केटिंग हो गया या स्ट्रेटजी एंड लीडरशिप हो गया, इन सभी एरियाज़ में आपको ये प्रोवाइड कर दिया जाता है। ठीक है, इसमें आपकी फ़ीस कम पड़ती है और आप जो प्रोफेशनल्स हैं, जो आई I am की एलमनी से आते हैं, जो मतलब कि एक्सपीरियंस फैकल्टीज़ है, उनसे आपको यहाँ पर उनका जो सिलेबस बनाया जाता है उस सिलेबस को सीखने का मौका मिलता है। कम टाइम में अगर आप अपने बिजनेस को बढ़ाना चाहते हैं, कोई जॉब करना चाहते हैं, एमएनसी में जाना चाहते हैं, उनके लिए कोर्स बना है। इसे आप डिप्लोमा मत कहिए, ये एक तरह से एक रिलेवेंट डिग्री प्रोग्राम हो जाता है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो चलिए आगे चलते हैं, इसके बारे में समझते हैं। लेकिन उससे पहले आपको बताना चाहूँगा, अगर आप सच में ये कोर्स करने के लिए सोच रहे हो, क्योंकि ऑनलाइन कोई भी कोर्स करने से हम लोग डर जाते हैं कि यार कोई फ्रॉड ना हो जाए, कोई बेकार यूनिवर्सिटी ना मिल जाए। अब इन सब के लिए आपके पास एक सोल्यूशन आ चुका है, वो है कॉलेज विद्या। कॉलेज विद्या एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर अगर कहें तो यहाँ पे 100 से भी ज़्यादा गवर्नमेंट अप्रूव्ड यूनिवर्सिटीज़ अवेलेबल है, जो ऑनलाइन यूनिवर्सिटीज़ हैं और आपको डिफरेंट कोर्सेज प्रोवाइड कराते हैं, यूजी पीजी और डिफरेंट डिप्लोमा या प्रोग्राम्स। ये 500 से ज़्यादा उनके पास एक्सपर्ट्स हैं। अब यहाँ पे आप जैसे ही जाओगे, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन मैंने दे दिया है, जैसे ही आप क्लिक करोगे होम पेज पे पहुँच जाओगे तो यहाँ पे कोई भी कोर्स आपके सामने है। जैसे ही आप अप्लाई करोगे, जो इनका एआई मोड है, आपको डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ के ऑप्शन दिखाई देगा। आप उनमें से 2-3 को सेलेक्ट करो, उन्हें कंपेयर कर सकते हो 2 मिनट्स के अंदर। डिफरेंट फैक्टर्स को लेकर 30 प्लस फैक्टर्स की फीस, एलिजिबिलिटी, एडमिशन प्रोसेस और प्लेसमेंट समथिंग वगैरह वगैरह। डायरेक्ट जाके एडमिशन्स भी ले सकते हो या फिर इनके एक्सपर्ट से counselling करा सकते हो। तो चलिए बताता हूँ कैसे यहाँ पर। तो सिंपल सा आप देखो, जैसे आपको executive MBA ये रहा, online MBA ये रहा, आपको कंपेयर करना है तो आपने जैसे यहाँ पर one year online MBA को चूज़ किया, सबसे पहले आपको अपनी डिटेल यहाँ पर डालनी होगी, तो चलिए वो डाल देते हैं। फाइंड बेस्ट यूनिवर्सिटी पे क्लिक करेंगे, एक ओटीपी आएगा। और अभी सबसे अच्छी बात यहाँ पे क्या है, दस हज़ार रुपये का सब्सिडी चल रहा है, जिसे हम सीवी सब्सिडी कहते हैं। अगर आप इनके थ्रू जाकर एडमिशन लेते हो तो यहाँ पर आपको दस हज़ार रुपये की सब्सिडी मिलेगी, अगर आप इनके थ्रू जाकर एडमिशन लेते हो, जो कि एक काफ़ी अच्छी बात है। कुछ ऑप्शंस आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। देन आपके सामने इनका एमूड काफ़ी ऑप्शंस दिखाएगा, वहाँ पे जाकर आप अगर कंपेयर करना है 2 से 3 यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करिए, बेस्ट जो आपको लगता है कंपेयर करिए और डायरेक्ट एडमिशन लीजिए। ये देखिए आपके सामने सारे ऑप्शंस आपके सामने आ चुके हैं कि ये 13 मंथ का है, ये 1 ईयर का है, ये 12 मंथ का है, कहाँ पर प्लेसमेंट्स आपको मिलेगी एंड ऑल सारे फीचर्स आ गए।
साथ में इनका एक career booster placement support program चलता है जिसकी वर्थ है सिक्स ट्रिपल नाइन, बट आपको मिलेगा फ्री में क्योंकि आपने फॉलो किया accountingguruji को। तो फटाफट से डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस पर जाओ, अप्लाई करो और अपने लिए कंपेयर करो बेस्ट यूनिवर्सिटीज़ को। तो ये मैंने आपको अभी कंपेयर करके भी दिखाया दोस्तों कि यहाँ पे आपके सामने तीन ऑनलाइन जो प्रोग्राम प्रोवाइड करा रहे हैं, जैसे डेक्कन स्कूल बिजनेस स्कूल हो गया, या OP Jindal global university online हो गया, या क्वीन मार्गरेट university हो गया, ये सब यहाँ पे आपको पता लगे थर्टीन मंथ ट्वेल्व मंथ, तो इसे बोलते हैं 1 ईयर MBA, ठीक है। तो इसमें आप इजीली कर सकते हो, ठीक है। अब बात आती है कि सर हमें कौन सा करना चाहिए, ये दोनों में क्या-क्या खास बात होती है। क्योंकि देखो पहली बात तो ये कि जो अभी ग्रेजुएट हैं वो ग्रेजुएशन के बाद 1 ईयर वाला ऑप्शन चुन सकते हैं, 2 ईयर वाला ऑप्शन ऑनलाइन का आप चूज़ कर सकते हो, वो आपके ऊपर है कि आपको जल्दी जॉब चाहिए या आपको एक प्रोफेशनल। मेरा जो सजेशन है कि अगर आप 1 ईयर के लिए जाते हो, उनको अगर ज़रूरत है तो जाओ, अदरवाइज़ अगर 2 साल आप दे सकते हो तो मच बेटर है, क्योंकि उसमें आपको कंप्लीट MBA जो भी सिलेबस होता है वो आपको सीखने को मिलता है, ठीक है। 1 ईयर में आपको जल्दबाजी हो जाती है, ये उनके लिए होता है जिन्हें जल्दी जॉब की ज़रूरत है, या जो कोई और डिग्री कर चुके हैं लेकिन वो चाहते हैं कि वो MBA फील्ड में जाए, तो उनके लिए आप वो स्पेसिफाई करना चाहते हैं, उनके लिए रहता है। अगर executive mba की बात करूं तो ये वर्किंग प्रोफेशनल्स के लिए होता है, सबसे पहली बात यहाँ पर ये है। नंबर 2, यहाँ पर पीजी प्रोग्राम करने वालों के बाद ही मतलब कर सकते हो, मतलब आपको ग्रेजुएशन फिर उसके बाद पीजी, उसके बाद ही आप अप्लाई कर सकते हो। 15 से 24 मंथ्स का होता है, ठीक है। मैं फिर आपको बता दूं ये 15 महीने से 24 महीने के बीच की ड्यूरेशन का होता है, और फीस इसकी कहीं ना कहीं as comparatively 1 year MBA high रहती है, क्योंकि डिफरेंट university अपने हिसाब से डिमांड करती हैं इसके प्राइजेस को, और वर्ल्ड क्लास प्रोवाइड की जाती है आपको नॉलेज, तो उस हिसाब से फीस भी रहती है। एंड डायरेक्ट मेरिट बेस पर आपका एडमिशन हो जाता है, इसके लिए कोई एंट्रेंस की नीड भी नहीं होती। ये सबसे बड़ी बात यहाँ पर आ जाती है executive MBA की। अब बात करते हैं 1 ईयर online MBA जो कोई भी ग्रेजुएट वन कर सकता है। ऑनलाइन लर्निंग मिल जाती है, सबसे पहली बात आपको ये है। और ऑनलाइन लर्निंग में क्या बेनिफिट होता है आपको, फ्लेक्सिबिलिटी, कि आप जब चाहो क्लासेस को अटेंड कर सकते हो, आपके ऊपर है, ठीक है ना। रिलायबिलिटी होती है, ये नहीं है कि आपको डेली रेगुलर क्लासेस अटेंड करनी है कॉलेज जाकर, आप नहीं जा पा रहे हो, आपकी तबीयत ठीक नहीं है, आप कहीं फंक्शन में हो, कुछ हो, तो आप रिकॉर्डेड क्लासेस को बाद में अटेंड कर सकते हो। ये प्लस पॉइंट आपको ऑनलाइन का मिल जाता है। इंडस्ट्री स्किल्स आपको सिखाई जाते हैं, क्योंकि मैंने बताया ना एक साल में जो सिलेबस, एक दो दो साल का सिलेबस, एक एक साल का सिलेबस, तो जो सिलेबस फिक्स किया जाता है वो एलमनीज जो होते हैं डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ या आई आई एम्स के बेस्ट फैकल्टीज़ वो तय करते हैं। तो उनमें आपके स्पेशलाइजेशन को लेकर जो भी बेस्ट टू बेस्ट होता है, साथ में वर्क इंडस्ट्री स्किल्स को जोड़ते हुए वो आपको यहाँ पर कराया जाता है। स्पेशलाइजेशन एरिया आपका यहाँ पर होता है बेसिकली। उसके बाद ट्वेल्व मंथ का ये कोर्स होता है। हाँ, ट्वेल्थ में फोर्टीन भी हो सकता है, थर्टीन भी हो सकता है, ठीक है। मैंने अगेन बताया डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ के अपने नॉर्म्स होते हैं और रीज़नेबल फ़ीस होती है, मतलब फ़ीस रीज़नेबल भी होती है। और सबसे बड़ी बात है कि आपको online EMI का ऑप्शन मिल ही रहा है, अगर आप कॉलेज विद्या के थ्रू जाते हो तो हेल्प मिल जाएगी। बाकी एंट्रेंस एग्जाम इसमें देना होता है, चाहे आप कैट दो, मैट दो, जी मैट दो, सी मैट दो, वो जो भी आपको देना है उस बेस पर आप एडमिशन ले सकते हो। सो ये सब चीज़ थी जिस बेस पर आप अगर लेना चाहो। डिग्री वैल्यू, डिग्री इशूज़ आते हैं कहीं ना कहीं एग्जीक्यूटिव में। एग्जीक्यूटिव मैंने बताया कि गवर्नमेंट ने बोला कि आप दो साल से कम का करा रहे हो तो ये रहता है। और रेगुलर क्लासेस यहाँ मिलते हैं, जबकि ऑनलाइन में क्या रहता है कि आपको रेगुलर क्लासेस नहीं मिलती। अब आपके ऊपर है कि आप सबसे पहले तो ये देखो कि आपने पोस्ट ग्रेजुएशन कर ली है क्या, आप कहीं पे जॉब कर रहे हो। जैसे कुछ लोग जॉब करते हैं लेकिन अपनी जॉब से खुश नहीं है, वो चाहते हैं अपने आप को अपग्रेड करना, वो चाहते हैं ग्रो करना, बड़ी कंपनीज में जाना, उनके लिए बना है executive mba. जो लोग अभी स्टडी कर रहे हैं, ग्रेजुएशन में है, ग्रेजुएशन जस्ट कंप्लीट हुई है, सोच रहे हैं, उनके पास वन ईयर का ऑप्शन भी है और टू ईयर का ऑप्शन भी है। मैं सजेस्ट करता हूँ कि ऑनलाइन आज के टाइम में इतना बेस्ट है कि आपको और कुछ भी करना चाहे साथ में वो भी कर सकते हैं। कोई स्टार्टअप करना चाहते हैं, कोई और कोर्स करना चाहते हैं, जॉब के साथ करना चाहते हैं। और सबसे बड़ी बात है यूजीसी ने दोनों की वैल्यू रखी है बराबर, चाहे आप ऑनलाइन करें चाहे आप ऑफलाइन करें। तो सब आपके ऊपर है। मैंने अपना गाइडेंस आपको दिया। अगर आपको कोई भी अदर जानकारी चाहिए अपने इस कोर्स में या counselling के regarding, so you can follow me on Instagram, link in the description. तो मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल then bye bye.